मेरे प्यारे देश्वासियों, नमस्कार, कल माग पुर्णिमा का परवथा, माग का महिना विशेस रुप से नदियों, सरोरों और जल स्त्रोतों से जुड़ा हुआ माना जाता है, हमारे सास्त्रों में कहा गया है, मागे निमगना, सलीले शुशीते, विमुक्त पापा, तिदिवं प्रयांती, अर्थात माग महिने में किसी भी पवित्र जलाशे में स्नान को पवित्र माना जाता है, दुनिया के हर समाज में, नदी के साथ जुड़ी ही कोई न कोई परंपरा होती ही है, नदी टर पर अनेक सभ्यताएं भी विक्षित हुई है, हमारी सस्कृती क्योंकि हजारों वर्ष पुरानी है, इसके इसका विस्तार हमारी हाँ और ज्यादा मिलता है, भारत में कोई ऐसा दिन ही होगा, जब देश के किसे ने किसी कौने में पानी से जुड़ा उत्सवना हो, माग के दिनों में तो लोग अपना घर, परिवार, सुक, सुविदा छोड़ कर, पूरे महिने नदियों के किनारे कल्पोवास करने जाते हैं, इस बार हरिद्वार में कुम्ब भी हो रहा है, जल हमारे लिए जीवन भी है, आस्था भी है, और विकास की धारा भी है, पानी एक तरह से पारस से भी ज़्यादा महत्ववोड है, कहा जाता है पारस के स्पर्ष से लोहा सोने में परिवर्तित हो जाता है, वैसे ही पानी का स्पर्ष जीवन के लिए जरूरी है, विकास के लिए जरूरी है, साथियों, माग महने को जल से जोड़ने का संभवत अएक और भी कारण है, इसके बाद से ही सर्दियाँ खत्म हो जाती है और गर्मियों के दस्तक होने लगती है, इसलिए पानी के सवर्वक्षन के लिए हमें अभी से ही प्रयाप शुरू कर देने चाहिए कुछ दिनों बाद मार्च महिने में 22 तारीकों वर्ल्ड वटरी भी है मुझे यूपी की आरैध्या जी ने लिखा है कि दुनिया में करोडों लोग अपने जीवन का बहुत बड़ा हिस्सा पानी की कमी को पुरागने में ही लगा देते हैं बिन पानी सबसून ऐसे ही नहीं कहा गया है पानी के संकट को हर करने गिये ओती अच्छा मैसेज पस्चि मंगार के उत्तर दिनाजपूर से शुजीर जीन मुझे भेजा है सुजीर जी ने लिखा है के प्रकुतिन जल्गे रुपे हमें एक सामुहिक उपार गया है इसलिए इसे पचाने की जिमेनदारी भी सामुहिक है यह वाद सही है जैसे सामुहिक उपहार है वैसे ही सामुहिक उत्तरदाईत में भी है सुजीती की बात बिल्कुल सही है नदी, ताला, जील, वर्षा या जमीन का बानी इस सर्थ हर किसी के लिए है साथियों एक समय था जब गाओं में कुएं, पोखर, इनकी देखवाल सम मिलकर करते थे अब ऐसा ही एक प्रयास तमिनाडू के तिरुवन्ना मलाई में हो रहा है यहां स्थानिये लोगों ने अपने कुओं को समरक्षित करने के लिए अभियान चलाया हुआ है यह लोग अपने इलाके में वर्षों से बंद पड़े सारवजनी कुओं को फिर से जिवीत कर रहे है मद्द प्रदेश के अग्रोधा गाओं की बबीता राजपूत जिर्भी जो कर रही है उससे आप सभी को प्रेणा मिलेगी बबीता जी का गाओं बुंदेल खंड में हैं उनके गाओं के पास कभी एक बहुत बड़ी जिल थी जो सुख गई थी उन्होंने गाओं की ही दूसरी महलाओं को साथ लिया और जिल तक पानी ले जाने के लिए एक नहर बना दी इस नहर से बारिस का पानी सीधे जिल में जाने लगा अभी जिल पानी से भरी रहती हैं साथियों उत्रा खंड के बागेश्वर में रहने वाले जगदिश कुनियान जी का काम भी बहुत कुछ सिखाता है जगदिश जी का गाउं और आसपास का ख्षेत्रा पानी की जरुरतों के लिए एक प्राकुतरिक स्रोथ पर निरभर था लेकिन कही साल पहले इस स्रोथ सुख गया इसे पूरे इलाके में पानी का संकट गहराता चला गया जगदिश जी ने इस संकट का हल व्रक्षा रोपन से करने की ठानी उन्हें पूरे इलाके में गाउं के लोगों के साथ मिलकर हजारों पैड लगाए और आज उनके इलाके का सुख चुका वो जलस्रोत फिर से भर गया है साथियों पानी को लेकर हमें इसी तरह अपनी सामुही जिम्मेदारियों को समझना होगा भारत के जादातर हिस्सों में मैज जुन में बारुष शुरू होती है क्या हम अभी से अपने आसपास के जलस्रोतों के सफाई के लिए वर्षा जल के संचैन के लिए सो दीन का कोई अभियान सुरू कर सकते हैं इसी सोच के साथ अब से कुछ दिन बाद जलशक्ती मंत्रा ले द्वारा भी जलशक्ती अभियान कैस्द रेइन भी शुरू किया जा रहा है इस अभियान का मुल मंत्रा है catch the rain where it falls when it falls हम अभी से जूटेंगे हम पहले से जो rain water harvesting system है उन्हें दूरस करवा लेंगे गावों में तालाव में पोखरों के सफाई करवा लेंगे जल स्रोतों तक जार है पानी के रास्ते के रुकावटे दूर कर लेंगे तो जादा से जादा वर्षा जल का संचयन कर पाएंगे मेरे पहले देश्वासियों जब भी माग महने और इसके अध्यात्मिक सामाजिक महत्व की चर्चा होती है ते चर्चा एक नाम के बीना पूरी नहीं होती ये नाम है संत्रविदास जी का माग पुर्णिमा के दिन ही संत्रविदास जी की जैनती होती है आज भी संत्रविदास जी के शब्द उनका ज्यान हमारा पथ प्रदर्शन करता है उन्होंने कहा था एकई माटी के सब भांडे सबका एको सरिजन हार रविदास व्यापई एकई घट भीतर सबको एकई घड़े कुमार हम सभी एकी मिटी के बरतन हैं हम सभी को एक ने ही घड़ा है संत्र विदास जी ने समाज में व्यापत विकृतियों पर हमेशा खुल कर अपनी बात कही उन्होंने इन विकृतियों को समाज के सामने रखा उसे सुधारने की रहा दिखाई और तभी तो मिराजी ने कहा था गुरू मिलिया रैदास दीनी ज्यान की घुटकी ये मेरा सवभाग है कि मैं संत्र विदास जी की जन्मस्थली वारानसी से जुड़ा हुआ हूँ संत्र विदास जी के जीवन की अध्यात्मिक उचाई को और उनकी उर्जा को मैंने उस तिर्थ स्थल में अनुभव किया है साथेओं रविदास जी कहते थे करम बंधन में बंध रहियो फल की नात जियो आज कर्म मानुस का धर्म है सत्भाखे रविदास अर्थाथ हमें निरंतर अपना कर्म करते रहना चाहिए फिर फल तो मिलेगा ही मिलेगा यानी कर्म से सिद्धी तो होती ही होती है हमारे युवाओं को एक और बात संत्र विदाजी से जरूर सिखनी चाहिए युवाओं को कोई भी काम करने के लिए खुद को पुराने तौर तरीकों में बांधना नहीं चाहिए आप अपने जीवन को खुद ही तै करिए अपने तौर तरीके भी खुद बनाईए और अपने लक्ष भी खुद ही तै करिए अगर आपका विवेक आपका आत्मविश्वास मजूद है तो आपको दुनिया में किसी भी चीज से ड़नने की जरूरत नहीं है मैं ऐसा इसलिए कहता हूँ क्योंकि कई बार हमारी वा एक चली आ रही सोच के दबाव में वो काम नहीं करपाते जो करना वाकई उन्हें पसंद होता है इसलिए आपको कभी भी नया सोचने नया करने में संकोष नहीं करना चाहिए इसी तरह संत रजजाज जी ने एक और महत्वपूर संदेश दिया है ये संदेश है अपने पैरों पर खड़ा होना हम अपने सपनों के लिए किसी दूसरे पर निर्भर रहें ये बिलकुल ठिक नहीं है जो जैसा है वैसा चलता रहे रविदास जी कभी भी इसके पक्ष में नहीं थे और आज हम देखते हैं कि देश का युवा भी इस सोच के पक्ष में बिलकुल नहीं है आज जब मैं देश के युवाओं में इनोवेटिव स्पिरिट देखता हूँ तो मुझे लगता है कि हमारे युवाओं पर संत्र विदाजी को जरूर गर्व होता मेरे पैरे देश वाचियों आज नेशनल साइश डेवी है आज का दिन भारत के महान वैज्ञानिक डॉक्टर सीवी रमन जी द्वारा की गई रमन इफेक्ट खोज को समर्पित है केरल से योगेश्वरन जी ने नमो एप पर लिखा है कि रमन इफेक्ट की खोज ने पूरी विज्ञान की दिशा को बदल दिया था इससे जुड़ा हुआ इस बहुत अच्छा संदेश मुझे नासिक के स्नेहिल जी ने भी भेजा है स्नेहिल जी ने लिखा है कि हमारे देश के अंगिनत वज्ञानिक है जिनके योगदान के बिना साइन्स से तनी प्रगति नहीं कर सकते थी हम जैसे दुनिया के दूसरे वज्ञानिकों के बारे में जानते हैं वैसे ही हमें भारत के वज्ञानिकों के बारे में भी जानना चाहिए मैं भी मन की बात के इंस्रोताओं की बात से सहरत हूँ मैं जरूर चाहूंगा कि हमारे युवा भारत के वग्यानिक इतिहास को हमारे वग्यानिकों को जाने, समझे और खूब पढ़े साथियों जब हम साइंस की बात करते हैं तो कई बार इसे लोग फिजिक्स, केमेस्ट्री और फिर लेप्स तक ही सिमीद कर देते हैं लेकिन साइंस का विस्तार तो इससे कहीं ज़्यादा है और आत्मनिर भारत अभ्यान में साइंस की सक्ति का भहुत योगदान भी है हमेस्स को लेप टू लेंड के मंतर के साथ आगे बढ़ाना होगा उधान के तौर पर हैदराबाद के चिंतला वेंकट रेडी जी है रेडी जी के एक डॉक्टर मित्र ने उन्हें एक बार विटामिन डी की कमी से होने वाली बीमारिया और उसके खत्रों के बारे में बताया रेडी जी के थान है उन्होंने सोचा कि वो इस समस्या के समाधान के लिए क्या कर सकते है इसके बाद उन्होंने मेहनत की और गेहूं चावल की ऐसी प्रजात्यों को विक्सित की जो खास तोर पर विटामिन D से युक्त है इसी मेहने उन्हें वर्ल्ड इंटलेक्ट्वल प्रॉपर्टी और नाशन जीनेवा से पेटेंट भी मिली है ये हमारी सरकार का सोभाग है कि वेंकर ट्रेडी जी को पिछले साल पदमस्री से भी सम्मानित किया था ऐसे ही बहुत इनोवेटिव तरीके से लदाक के उर्गेन फुट्सोग भी काम कर रहे हैं उर्गेन जी इतनी उचाई पर और्गेनिक तरीके से खेती करके करीब 20 फसले उगा रहे हैं वो भी सैक्लिक तरीके से यानि वो एक फसल के वेश को दूसरी फसल में खात के तोर पर इस्समाल कर लेते हैं है न कमाल की बात इसी तरह गुजरात के पाटन जीले में कामराज भाई चौधरी ने घर में ही सहजन के अच्छे बीज विक्सित किये हैं सहजन को कुछ लोग सरगवा बोलते हैं इसे मोरिंगा या ड्रम स्टिक भी कहा जाता है अच्छे बीजों की मदद से जो सहजन पैदा होता है उसकी क्वालिटी भी अच्छे होती हैं अपनी उपज को वो अब तमिलनाडू और पस्चिम मंगाल भेज कर अपनी आई भी बढ़ा रहे हैं साथियों आजकल चिया सिर्स का नाम आप लोग बहुत सुनते होंगे हेल्थ एवर्नेस से जुड़े लोग इसे काफी महत्व देते हैं और दुनिया में इसकी बड़ी मांग भी है भारत में इसे ज़ादातर भार से मंगाते हैं लेकिन अब चिया सिर्स में आत्मनिर भरता का बीड़ा भी लोग उठा रहे हैं ऐसे ही यूपी के बारबंकी में हरिशसंद्र जी ने चिया सिर्स की खेती शुरू किये चीया सीर्स की खेती उनकी आई भी बढ़ाएगी और आत्मंदिर भर भारत अभियान में बदद भी करेगी साथियों एग्रिकल्चर वेस्ट से वेल्थ क्रियेट करने की भी कई प्रयोग देश भर में सपलतापुरवक चल रहे हैं जैसे मदुरे के मुर्गे संजी ने केले के वेस्ट से रस्षी बनाने की एक मशीन बनाई हैं मुर्गे संजी के इस इनोवेशन से परियावलन और गंदकी का भी समाधान होगा और किसानों के लिए अतिरिक्त आय का रास्था भी बनेगा साथियों मन की बात के सुरताओं को इतने सारे लोगों के बारे में बताने का मेरा मकसद यही है कि हम सभी इन से प्रेना ले जब देश का हर नागरिक अपने जीवन में विज्ञान का विस्तार करेगा हर क्षेतर में करेगा तो प्रगति के रास्ते भी खुलेंगे और देश आत्मनिर्वर हुँ भी बनेगा और मुझे विश्वात है ये देश का हर नागरी कर सकता है मेरे पैरे साथियों कॉलकाता के रंजन जी ने अपने पत्रे में बहुत ही दिल्चस्प और बुनियादी सवाल पूछा है और साथ ही बहतरिन तरीके उसका जवाब भी देने की कोशिश की है वे लिखते हैं कि जब हम आत्मनिर्वर होने की बात करते हैं तो इसका हमारे लिए क्या आर्थ होता है इसी सवाल के जबाब में उन्होंने खुदी आगे लिखा है कि आत्म निर्भर भारत अब्यान के बल एक government policy नहीं है बलकी एक national spirit है वो मानते हैं कि आत्म निर्भर होने का अर्थ है कि अपनी किस्वत का फैसला खुद करना यानि स्वयम अपने भाग्य का नियनता होना रंजन बाबु की बात सो टका सही है उनकी बात को आगे बढ़ाते हुए मैं ये भी कहूंगा कि आत्म निर्भरता की पहली शर्त होती है अपने देश की चीजों पर गर्व होना अपने देश के लोगों द्वारा बनाई वस्तुओं पर गर्व होना जब प्रतेग देशवासी गर्व करता है प्रतेग देशवासी जुड़ता है तो आत्मंदिर भर भारत सिर्फ एक आर्थिक अभ्यान नह रहकर एक नेशनल स्पिरिट बन जाता है जब आस्मान में हम अपने देश में बने फाइटर प्लेन तेजस को कलाबाजिया खाते देखते हैं जब भारत में बने टैंक भारत में बनी मिसाइले हमारा घवरों बढ़ाते हैं जब समरुद्ध देशों में हम मैट्रो टेन के मेडी निंग्या कोचेद देखते हैं जब दरजनों देशों तक मेडी निंग्या कोरोना वेक्सिन को पहुंचते ही देखते हैं तो हमारा माथा और उंचा हो जाता है और ऐसा ही नहीं है कि बड़ी बड़ी चीजें ही भारत को आत्मनिर्वर बनाएगी भारत में बने कपड़े, भारत के टेलेंटेड कारीजरों द्वारा बनाया गया हैंडीक्राप का सामान भारत के इलेक्टोनिक उपकरण, भारत के मोबाईल, हर छेत्र में हमें इस गौरों को बढ़ाना होगा जब हम इसी सोच के साथ आगे बढ़ेंगे, तभी सही माइने में आत्मनिर्भर बन पाएंगे और साथियों, मुझे खुशी है कि आत्मनिर्भर भारत का ये मंत्रा देश के गाउं गाउं में पहुच रहा है बिहार के बेतिया में यही हुआ है, जिसके बारे में मुझे मीडिया में पढ़ने को मिला बेतिया के रहने वाले प्रमोजी दिल्ली में एक टेक्निशन के रूप में LED बल्ब बनाने वाली फैक्टरी में काम करते थे उन्होंने इस फैक्टरी में कायर करने के दोरान पूरी प्रक्रिया को बहुत बारिकी से समझा लेकिन कोरोना के दोरान प्रमोजी को अपने घर वापिस लोटना पड़ा आप जानते हैं लोटने के बाद प्रमोजी ने क्या किया उन्होंने खुद LED बल्ब बनाने के एक छोटी सी unity शुरू कर दी उन्होंने अपने खेत्रे के कुछ इवाओं को साथ लिया और कुछी महिनों में फैक्टरी वरकर से लेकर फैक्टरी ओनर बनने तक का सफर पूरा कर दिया वह भी अपने ही घर में रहते हुए एक और उदाहन है यूपी के गड मुक्तेश्वर का गड मुक्तेश्वर से स्रिमान संतोष जी ने लिखा है कि कैसे कुरोना काल में उन्होंने आपदा को अवसर में बढ़ला संतोष जी के पूर्खे शांदार कारिगर थे चटाई बनाने का काम करते थे कुरोना के समय जब बाकी काम रुके तो इन लोगों ने बड़ी उर्जाव और उत्सा के साथ चटाई बनाना शुरू किया जल ही उन्हें न केवल उत्तपदेश बलकि दूसरे राज्यों से भी चटाई के ओर्डर मिलने शुरू हो गए संतोज जी ने यह भी बताया है इस से इस खेत्र की सेंकडो साल पुराने खुबसुरूत कला को भी एक नई ताकत मिली है साथियों देश भर में से कई उदारण हैं जहां लोग आत्म निर्भर्थ भारत भ्यान में इसी तरह अपना योगदान दे रहे हैं आज यही एक भाव बन चुका है जो आम जनों के दिलों में प्रवाहित हो रहा है मेरे प्यारे देश स्वास्यों मैंने नमो एप पर गुड़गाओं निवासी मयूर की एक इंटरेस्टिंग पोस्ट देखी वे पैशनेट बड़ वाचर और नेचर लवर है मयूर जी ने लिखा है कि मैं तो हर्याना में रहता हूँ लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप असम के लोगों और विशेश रुप से काजी रंगा के लोगों की चर्चा करें मुझे लगा कि मयूर जी राइनोज के बारे में बात करेंगे जीने वहाँ का गवरो कहा जाता है लेकिन मयूर जीने काजी रंगा में वाटर फॉल्स की संख्या में हुई बडोदरी को लेकर असम के लोगों की सरहना के लिए कहा है मैं डून रहा था कि हम वाटर फॉल्स को साधान सब्दों में क्या कह सकते हैं तो एक शब्द मिला जल पक्षी ऐसे पक्षी जिनका बसेरा पैडो पर नहीं पानी पर होता है जैसे बतक वगएरे काजी रंगा नेशनल पार्क एंड टाइगर रिजर आथोरिटी संख्या का पता चलता है और उनके पसंदिदा हैविटेट की जानकारी मिलती है अभी दो तिन सब्दा पहले ही सर्वे फिर हुआ है आपको भी जानकर खुशी होगी कि इस बार जल पक्षियों की संख्या पिछले वर्ष की तुलना में करीब 175 प्रतिशक जदा आई है इस सेंसस के दोरान काजी रंगा नेशनल पार्क में बर्ष की कूल 112 स्पेसिस को देखा गया है इन में से 58 स्पेसिस यूरोप, सेंटरल एशिया और इस्ट एशिया सही दुनिया के विविन हिस्सों से आए बिंटर माइग्रेंट से है इसका सबसे महतोपुन कारण ये है कि हम बहतर बॉटर कंजर्वेशन होने के साथ हुमन इंटर्फियरंस बहुत कम है वैसे कुछ मामलों में पॉजिटिव हुमन इंटर्फियरंस भी बहुत महतोपुन होता है असम के स्री जादव पाएंग को ही देख लीजिए आप मैसे कुछ लोग उनके बारे में जरूर जानते होंगे अपने कारियों के लिए उन्हें पदम सम्मान मिला है स्री जादव पाएंग वो सक्स हैं जिनोंने असम में मजूली आइलेंड में करीब 300 हेक्टर प्लांटेशन में अपना सक्रिय योगदान दिया है वे वन सवरक्षन के लिए काम करते रहे हैं और लोगों को प्लांटेशन एवं बायोडाइवर्सिटी के कंजर्वर्शन को लेकर परेरीद करने में भी जुटे हुई है साथियों असम में हमारे मंदिर भी प्रकूती के सवरक्षन में अपनी अलगी भूमी का निभा रहे हैं यदि आप हमारे मंदिरों को देखेंगे तो पाएंगे कि हर मंदिर के पास तालाब होता है हजो स्थित हयागरिव मधेब मंदिर सोनितपूर के नागशंकर मंदिर और गुवाटी में स्थित उगरतारा टेंपल के पास इस प्रकार के कई तालाब है इनका उपयोग बिलुप्त होते कच्छूओं की प्रजातियों को बचाने के लिए किया जा रहा है असम में कच्छूओं की सबसे अधिक प्रजातिया पाई जाती है मंदिरों के ये तालाब, कच्छूओं के सवरक्षन, प्रजिनन और उनके बारे में प्रक्ष्रिक्षन के लिए एक बहतरीन स्थल्ब बन सकते है मेरे पहरे देशवासियों, कुछ लोग समझते हैं कि इनोवेशन करने के लिए आपका साइंटिस होना जरूरी है कुछ सोचते हैं कि दूसरों को कुछ सिखाने के लिए आपका टीचर होना जरूरी है इस सोच को चुनोती देने वेले व्यक्ति हमेशा सरहानिय होते हैं अब जैसे क्या कोई किसी को सोल्जर बनने के लिए प्रसिक्षित करता है तो क्या उसको सैनिक होना जरूरी है आप सोच रहे होंगे कि हाँ जरूरी है लेकिन यहाँ थोड़ा सा ट्विष्ट है माई गौपर कमलकान जी ने मीडिया की एक रिपोर्ट साजा की है जो कुछ अलग बात कहती है ओडिसा में अराखुडा में एक सज्जन है नायक सर वैसे तो इनका नाम सिलु नायक है पर सब उन्हें नायक सर ही बुलाते हैं दरसल वे man on a mission है वह उन युवाओं को मुप्त में प्रसिक्षित करते हैं जो सेना में शामिल होना चाहते हैं नायक सर के और्गनेशन का नाम महा गुरु बट्रेलियन है इसमें फिजिकल फिटनेस से लेकर इंटर्व्यूस तक और राइटिंग से लेकर ट्रेनिंग तक इन सभी पहलूँ के बारे में बताये जाता है आपको यह जानकर हरानी होगी कि उन्होंने जिन लोगों को प्रस्रिक्षन दिया है उन्होंने थल से ना, जल से ना, वायू से ना, CRPF, BSF, ऐसे यूनिफर्म फोर्सिस में अपनी जगह बनाई है वैसे आप यह जानकर भी आस्टेरे से भर जाएंगे कि सिलून आयक जिने खुद उडिशा पुलीस में भरती होने के लिए प्रयास किया था लेकिन वो सफल नहीं हो पाए इसके बावजुद उन्होंने अपने प्रशिक्षन के दम पर अनेक युवाओं को राष्ट सेवा के योगे बनाया है आईए हम सब मिलकर नायक सर को सुपामना दे कि वो हमारे देश के लिए और अधिक नायकों को तयार करें साथियों कभी कभी बहुत छोटा और साधान सा सवाल भी मन को जगजोर जाता है इस सवाल लंबे नहीं होते हैं बहुत सिंपल होते हैं फिर भी वे हमें सोचने पर मजबूर कर देते हैं कुछ दिन पहले हैदरबाद की अपणना रेडी जी ने मुझसे ऐसा ही एक सवाल पूशा उन्होंने कहा कि आप इतने साल से पी एम है इतने साल सी एम रहे क्या आपको कभी लगता है कि कुछ कमी रह गई अपणना जी का सवाल बहुत सहज है लेकि उतना ही मुश्किल भी मैंने इस सवाल पर विचार किया और खुद से कहा मेरी एक कमी ये रही कि मैं दुनिया की सबसे प्राचिन भाषा तमिल सिखने के लिए बहुत प्रयास नहीं कर पाया मैं तमिल नहीं सिख पाया ये एक ऐसी सुन्दर भाषा है जो दुनिया भर में लोग प्रया है बहुत से लोगों ने मुझे तमिल लिटरेचर की क्वालिटी और इसमें लिखी गई कवीताओं की गहराय के बारे में बहुत कुछ बताया है भारत ऐसी अनेक भाषाओं के स्थली है जो हमारी संस्कृती और गवरों का प्रतीक है भाषा के बारे में बात करते हुए मैं छोटी सी इंट्रेस्टिंग क्लीप आप सब के साथ साजा करना चाहता हूँ भवताम शर्वेशाम हारदम हारदम स्वागतम अस्ति एकता मुर्ति याहा दक्षिन तह साथ पूला परवत माला अस्ति एकता मुर्ति याहा वाम तह विध्याचल परवत माला अस्ति एकता मुर्ति याहा नर्मदा नदिश्य उपरी भागे भर्तते अहम एकता मुर्तियाहा कार्य करता अस्ति सर्दार वल्लभाई पटे लहा लोहा पूरुश रहा इती उच्यते दरसल अभी जो आप सुन रहे थे वो Statue of Unity पर एक Guide संस्कृत में लोगों को सर्दार पटेल की दुनिया के सबसे उची प्रतिमा के बारे में बता रही है आपको जानकर खुशी होगी कि केवडिया में 15 से जादा Guide धारा प्रभाई संस्कृत में लोगों को Guide करते हैं अब मैं आपको एक और आवाज सुन वाता हूं आप भी इसे सुनकर हैरान हो गए होंगे दरसल यह संस्कृत में की जा रही क्रिकेट कमेंटरी है वाराणसी में संस्कृत महाविद्यालों के बीच एक क्रिकेट टोनामेंट होता है यह महाविद्यालों है, सास्त्रार्थ महाविद्याले, स्वामी वेदान्ती वेदपित्यापिट, स्री ब्रह्मवेद विद्याले और इंटरनेशनल चंद्रमवली चरिटेबल टरस्ट इस टूर्नामेंट के मैचों के दोरान, कॉमेंटरी संस्कृत में भी की जाती है अभी मैंने उस कॉमेंटरी का एक भगती छोटा सा हिस्सा आपको सुनाया यही नहीं, इस टूर्नामेंट में खिलाडी और कमेंटेटर पारंपारिक परिधान में नजराते हैं एदि आपको energy, excitement, suspense, सब कुछ एक साथ चाहिए तो आपको खेलों की commentary सुननी चाहिए टीवी आने से बहुत पहले sports commentary हुई वो माध्यम थी जिसके जरिये, cricket और होकी जैसे खेलों का रोमांच देज भर के लोग महसूस करते थे tennis और football मैचों के commentary भी बहुत अच्छी तरह से पेश की जाती है हमने देखा है कि जिन खेलों में commentary संबुर्द है, उनका प्रचार प्रसार बहुत तेजी से होता है हमारे यहां भी बहुत से भारतिय खेल हैं, लेकिन उन में commentary culture नहीं आया है और इस वजह से वो लोग में के स्थिती में हैं, मेरे मन में एक विचार है, क्योन अलग-अलग sports और विशेशकर भारतिय खेलों की अच्छी commentary अधिक से अधिक भाषाओं में हो, हमें इसे प्रुथाइत करने के बारे में जरूर सोच रहा चाहिए मैं खेल मंत्रा ले और प्राइवेट समस्तान के सयोगियों से इस बारे में सोचने का आगरह करूँगा मेरे प्यारे युवासाथियों, आने वाले कुछ महिने आप सब की जीवन में विशेश महत्वरक रखते हैं अधिकतर युवासाथियों के एक्जाम्स परिक्षाएं होगी अब सब को याद है ना, वारियर बनना है, वारियर नहीं हंसते हुए एक्जाम्स देने जाना है, और मुस्कराते हुए लोटना है किसी और से नहीं, अपने आप से ही स्परधा करनी है परियाप्त निंद भी लेनी है, और टाइम मैनेजमेंट भी करना है खेलना भी नहीं छोटना है, क्योंकि जो खेले, भो खिले, रिविजन और याद करने के स्मार्ट तरीके अपनाने है यानि कुल मिलाकर इन एक्जाम्स में अपने बेस्ट को बहार लाना है आप सोच रहे होंगे, यह सब होगा कैसे? हम सब मिलकर यह करने वाले हैं हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी हम सब करेंगे परिक्षा पे चर्चा लेकिन मार्च में होने वाली परिक्षा पे चर्चा से पहले मेरी आप सभी अग्जाम वारियर से, पैरेंट से और टीचर से रिक्वेस्ट हैं कि अपने अनुभव, अपने टीप्स जरूर शेर करें, आप माई गौव पर शेर कर सकते हैं, नरेन्द मोदी एप पर शेर कर सकते हैं, इस बार की परिक्षा पे चर्चा में युवाओं के साथ साथ पैरेंट्स और टीचर्स भी आमत्रित है, कैसे पार्टिसिपेट करना है, कैसे प्राइज जीतने है, कैसे मेरे साथ डिस्कसन का अउसर पाना है, यह सारी जानकारियां आपको माई गौव पर मिलेगी, अब तक एक लाग से अधिक विद्यार सी, करीब 40,000 पैरेंट्स और तकरीबन 10,000 टीचर भाग ले चुके हैं, आप भी आज ही कीजिए, इस कोरोना के समय में मैंने कुछ समय निकाल कर, एक्जाम वारियर बुक में भी कई नए मंत्र जोड दिये हैं, अब इसमें पैरेंट्स के लिए भी कुछ मंत्र एट किये गए हैं, इन मंत्रों से जुड़ी धेर सारी इंट्रेस्टिंग एक्टिबिटीज साथ्यों को आने वाली परिक्षाओं के लिए बहुत बहुत शुब कामना हैं, मेरे प्यारे देश्वासियों, मार्च का महिना हमारे फाइनांसियल येर का आखरी महिना भी होता है, इसलिए आप में से बहुत से लोगों के लिए काफी विस्तता भी रहेगी, अब जिस तर से देश में आर्थिक गतिविधियां तेज हो रही हैं, उससे हमारे व्यापारी और उद्यमी साथ्यों की व्यस्तता भी बहुत बढ़ रही हैं, इन सारे कारियों के बीश हमें कोरोना से सावधानी कम नहीं करनी हैं, आप सब स्वस्त रहेंगे, खुश रहेंगे, कर्तव देश से आगे बढ़ता रहेंगे, तो देश तेजी से आगे बढ़ता रहेगा, आप सभी को त्योहारों के अगरिम शुप कामनाएं, साथ साथ कोरोना के समन में जो भी नियमों का पानन करना हैं, उसमें कोई धिलाई नहीं आनी चाहिए, बहुत बहुत धन्यवाद में करना हिए, बहुत बढ़ता रहे दागे साथjak में जो प्धिलाई चाहिए, फबश्साओ कर द भी म्यों करना हादा हैं, दो, कि वे दो, क favलो दो, कि मूला को प्या लाँादी and pools आप में आप इस से एकट कह',